तो अभी हम डिस्कस कर रहे हैं Codeforces round 828 division 3 problem B even odd increments. ठीक है, Even-Odd Increments, इसमें प्रॉब्लम स्टेटमेंट पहले हम समझ लेते हैं। ठीक है, इसमें क्या है, तो प्रॉब्लम स्टेटमेंट में दिया गया है कि हमें n numbers दिए गए हैं, ठीक, तो और हमें दो टाइप की क्यू क्यू क्वेरीज हमें परफॉर्म करनी है और हमें दो टाइप की क्वेरीज हमें दिया गया है। ठीक है, एक तो क्वेरी वन, अगर जीरो और एक्स जे दिया जाएगा और वन और एक्स जे दिया जाएगा, इसका मतलब क्या है, जीरो और एक्स जे का मतलब क्या है कि अगर जीरो है, ठीक है, तो क्वेरी अगर टाइप जीरो की है तो हमें क्या करना है, इवन नंबर्स पे जितने भी इवन नंबर्स में है उस पे हमें एक्स जे क्या करना है, सभी इवन नंबर्स पे एक्स जे ऐड करना है। अगर क्वेरी वन टाइप की है, टाइप वन है, तो हमें एक्स जे नंबर ऐड करना है, जितने भी ऑड नंबर्स है ना, जो भी ऑड नंबर्स है उस एरे में सारे ऑड नंबर्स के साथ एक्स जे हमें ऐड करना है। मतलब अगर जीरो टाइप की क्वेरी है तो हमें एक्स जे ऐड करना है सारे इवन नंबर्स पे, और अगर हमें वन टाइप की क्वेरी है तो हमें एक्स जे ऐड करना है सारे जितने भी उस समय ऑड नंबर प्रेजेंट है। ठीक है, और हमें बताना है कि हर एक क्वेरी के बाद कितना सम है उस समय टोटल एरे का, ठीक है, एरे का टोटल कितना सम बना है, उस सम को हमें हमेशा हमें रिटर्न करने, रिटर्न करना पड़ेगा। ठीक है, हर एक क्वेरी के बाद। ठीक, तो यही है प्रॉब्लम स्टेटमेंट, सिंपल सा। ठीक है, अब इसको समझते हैं। और हमें दिया है कंस्टेंट की जो वैल्यू दी गई है वो n की जो वैल्यू है वो टेन की पावर फाइव दिया गया है, हमें मा-, मानना पड़ेगा। और जो क्वेरी q की वैल्यू है वो भी टेन की पावर फाइव के आसपास है। ठीक है, तो अब इसको मानते हुए हम अब सॉल्व, अ, अप्रोच डिस्कस कर रहे हैं कैसे होगा। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है कि सिंपल सा ऑब्जर्वेशन ये करना है कि सपोज पहले हम क्या कर लेंगे, अगर एरे हमें दिया गया है, ठीक है, A one, A two, A three, A four, dot dot कुछ भी, ठीक है, ए एन, मान लेते हैं इसमें जो ऑड नंबर्स है ना वो कितने बार है, एक्स टाइम्स है, और इवन नंबर्स हैं वो कितने टाइम है, वाई ना, वाई टाइम्स है। अब हमें ये नहीं पता, ये हमें कोई मतलब नहीं है कि ऑड नंबर जो है वो किस वो कितना है, ठीक है, टू है, थ्री है, फाइव है, ये हमें मतलब नहीं है। बस अगर ऑड है, ऑड एक्स नंबर है, तो उस हर एक एक्स एलिमेंट पे हमें क्या करना पड़ेगा, ऐड करना पड़ेगा क्या, ए जे, कितना, कितने एलिमेंट पे, एक्स नंबर पे। तो हमारा जो सम हुआ वो इंक्रीज किस, किससे हो जाएगा, अगर वन टाइप की क्वेरी है, इसका मतलब हमें ऑड पे इंक्रीज करना है, तो हमारा जो सम होगा वो इंक्रीज किससे हो जाएगा, वो इंक्रीज हो जाएगा एक्स कितना है, ऑड है, odd number of element x है, इंटू ए जे, ठीक है, इंटू ए जे, ए जे हमें क्योंकि ऐड करना है सारे ऑड नंबर पे, ठीक है, तो एक्स इंटू ए जे से हमारा क्या हो जाएगा, सम बढ़ जाएगा। बट अब ये देखना है, और अगर इसी टाइप, अगर हमारा टाइप क्वेरी का जीरो है तो हमें हमारा सम क्या बढ़ जाएगा, सम प्लस इक्वल टू कितना हो जाएगा, वाई इंटू ए जे, ठीक है। बट अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमारा जो नंबर ऑफ ऑड है, ठीक है, ऑड नंबर्स हैं, वो कहीं इवन तो नहीं हो गए, जब हम ऐड कर रहे थे एजे तो कहीं इवन तो ऐड नहीं हो गए, इवन तो नहीं बन गए, और कहीं जो इवन थे तो हम एजे ऐड करते समय ऑड तो नहीं बन गए। अब वो कैसे होगा? अगर ऑड नंबर में टाइप वन की क्वेरी है, टाइप वन की क्वेरी है और ऑड नंबर्स हैं, अगर उसमें उस ऑड नंबर में हम जो एजे हो हमारा, अगर ये भी ऑड हो तो सोचने की बात है, अगर ऑड नंबर में हम ऑड ऐड करेंगे तो क्या वो नंबर इवन नहीं बन जाएँगे? और इवन नंबर पहले से थे, अब ये ऑड नंबर क्या बन चुके हैं, अब इवन बन चुके हैं। तो मतलब इस समय ऑड नंबर कितने हो जाएँगे इस क्वेरी के बाद, ऑड नंबर जीरो हो जाएँगे। ठीक है, क्यों देखते हैं, फिर से देखते हैं, समझते हैं इसको। ठीक है, यही बस मेन छोटा सा बस यही ऑब्जर्वेशन है, बस सवाल बस हो जाएगा। ठीक, तो क्या करना है कि ऑड ऑड नंबर है, क्वेरी वन टाइप की है, ठीक है, तो इसका मतलब ऑड नंबर पे हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है। अब एजे, अब एजे दो केस हो सकता है, एजे एक तो इवन भी हो सकता है और एजे एक ऑड भी हो सकता है। अगर एजे इवन हुआ तो इस ऑड नंबर पे ऐड होके, ठीक है, ऑड नंबर पे ऐड होके जितने भी नंबर्स हैं, क्या ये ऑड प्लस इवन, अभी भी क्या ये ऑड आएगा? तो कोई दिक्कत नहीं है, नो प्रॉब्लम। ठीक है, तो इसका मतलब at the at the end of that query, ठीक है, उस क्वेरी के खत्म होते ही ऑड नंबर भी हमारे उतने ही रहेंगे जितने पहले थे और इवन नंबर भी हमारे उतने ही रहेंगे जितने पहले थे। ठीक है, बट अगर ये एजे ऑड हुआ, अब अगर ये ऑड के साथ मिला, ठीक है, इस ऑड के साथ मिला, तो अब ये क्या इवन बनेगा? बिल्कुल बन जाएगा, इवन बन जाएगा। ठीक है, तो अब इस समय जो ऑड नंबर जितने भी थे, मान लेते हैं एक्स, अब वो इवन बन चुके हैं तो एक्स इवन नंबर बन चुके हैं। पहले कितने थे, वाई इवन थे, तो इस समय एक्स प्लस वाई टोटल कितना हो जाएगा, एन। तो इस समय एन का एन नंबर्स क्या बन चुका है, इवन बन चुका है। ठीक है, तो इस समय अगर कोई पूछे कि ऑड नंबर कितने हैं, जीरो, इवन नंबर कितने हो चुकी है, एन। ठीक है, ये बन चुका है। अब अगली जो क्वेरी परफॉर्म होगी, अब इसके अकॉर्डिंग परफॉर्म होगी, उस समय ऑड, उस समय अगली क्वेरी पे उस समय ऑड जीरो हुआ होगा और इवन नंबर्स एन होंगे। ठीक है, तो अब इसी तरह जैसे हमने ऑड के ऊपर डिस्कस किया, टाइप वन क्वेरी होके ऑड नंबर था, एजे का दो केस बना, एक इवन एक ऑड। अगर इवन है तो ऑड प्लस इवन, हमें पता है कि ऑड होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा नंबर ऑफ ऑड और नंबर ऑफ इवन पे अगली क्वेरी के लिए। अगर एजे ऑड है तो ऑड प्लस ऑड हमें पता है कितना होता है, इवन। इसका मतलब अगली क्वेरी पे टोटल पूरे नंबर्स क्या बन जाएँगे, इवन। उस समय ऑड कितने हो जाएँगे, जीरो। ठीक है, तो इसी तरह इसी तरह क्या अब हम टाइप जीरो क्वेरी के लिए भी कुछ होगा, ठीक है, तो बस यही, ये हाफ पार्ट ऑफ मतलब कोड का ये आधा लॉजिक है। आधा क्या है कि अगर जीरो टाइप का क्वेरी है, ठीक है, अगर जीरो टाइप का है तब जो मतलब देखो अब जीरो टाइप का है, इसका मतलब हमें नंबर इवन नंबर पे हमें ऑपरेशन परफॉर्म करना है, बट इवन प्लस एजे, ठीक है, अब एजे क्या दो केस हो सकता है, एक ऑड एक इवन। अगर इवन के साथ इवन नंबर में अगर हम ऑड ऐड कर दें तो क्या ये ऑड बन जाएगा? ऑड बन जाएगा। तो अब ये ऑड मतलब ये सारे इवन नंबर जो थे अगली क्वेरी के लिए, तो ये ऑड बन गए। इसका मतलब जो पहले से ऑड थे, मान लेते एक्स इवन थे और वाई ऑड थे, तो अब ये एक्स क्या बन चुके हैं, ये एक्स ऑड बन चुके हैं, वाई ये पहले से ऑड थे, इसका मतलब टोटल एन क्या हो जाएंगे इस समय, ऑड हो जाएंगे। और अगर इवन हुआ, मान लेते एजे इवन हुआ और टाइप हमारा जीरो टाइप हुआ, तो अब हमें क्या होगा, इवन प्लस इवन, तो हमारा क्या हो जाएगा, नंबर आएगा इवन। इसका मतलब अभी भी एक्स इवन होंगे और वाई ऑड होंगे। बट इस केस में इस समय, इस समय जीरो क्या हो जाएंगे, इस समय ऑड हमने ऐड किया है, इस समय टोटल एन ऑड हो जाएंगे और जीरो इवन बचेगा यहाँ अगली क्वेरी के लिए, ठीक है। तो बस यही छोटा सा केस था। और हमारा, हमें मालूम है कितना सम हमेशा अपडेट होगा इस तरह से। अगर जीरो टाइप है तो नंबर ऑफ इवन जितने भी हैं उस समय और ए जे, और अगर टाइप, अ, वन है तो सम ऑड जितना भी उस समय प्रेजेंट नंबर है ए जे। बस हमें अब इस क्वेरी के बाद इवन और ऑड टाइप और नंबर, टाइप और नंबर के करस्पॉन्डिंग क्या करना है, चेक करके और उसे हमें इवन और ऑड को अपडेट कर लेना है, ठीक है। बस लॉजिक इतना सा है। अब कोड देख लेते हैं इसका। इसका कोड भी बस सिंपल सही है, ठीक है, if else है थोड़े से, ठीक है, बस यही, हाँ ठीक है। तो यही है इसका कोड। हमने क्या कर लिया कि इनपुट ले लिया एन और क्वेरीज, ठीक है, और वेक्टर ले लिया, ठीक है, एन एलिमेंट्स हमने इनपुट ले लिया, और हम देख लिए कि सम अभी प्रेजेंट एरे का, ठीक है, जो भी इस समय एरे इनिशियल एरे है, ठीक है, इनिशियल एरे का जो भी सम है उसको हमने मेंटेन कर लिया, और कितने नंबर ऑफ ऑड एलिमेंट्स हैं इस समय इनिशियली और कितने नंबर, अ, इवन हैं इनिशियली, उसको हमने इवन और ऑड वेरिएबल मेंटेन कर लिया, ठीक है। तो इसका, इसको करने के बाद हमने क्या कर दिया, क्यू क्वेरीज, ठीक है, नंबर ऑफ क्वेरीज को हमने रन कर दिया, और उस समय हमने क्या एक्स और वी ले लिया। एक्स बता रहा है क्या है, एक्स क्या बता रहा है, टाइप क्या है, और वी क्या बता रहा है, वो नंबर क्या है, ठीक है, एजे, ठीक है, जो भी वहां एजे था वो, ठीक है, वो क्या है, ठीक है। तो अगर एक्स जीरो है तो इसका मतलब हमारा टाइप क्या है, इवन पे हमें ऐड करना है, ठीक है, तो हम सिंपली अगर इवन टाइप इवन पे ऐड करना है और नंबर भी इवन है, तो क्या उस समय इवन को कुछ फ-, फर्क पड़ेगा, इवन नंबर्स क्या ऑड बनेंगे, नहीं बनेंगे, क्योंकि इवन में इवन ऐड कर रहे हैं, तो उस समय सिर्फ हमारा सम अपडेट होगा और कुछ अपडेट नहीं होगा। बट अगर इवन टाइप पे अगर हम ऑड ऐड कर रहे हैं तो उस समय सम तो पहले हम सम कैलकुलेट कर लेंगे, और उस समय हमें पता है कि सारे ऑड नंबर बन जाएंगे, मतलब उस समय ऑड का वैल्यू एन हो जाएगा और इवन का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसी तरह अगर टाइप वन है, इल्स केस में टाइप वन है और नंबर हमारा इवन है, तो इसका मतलब ऑड पे हम इवन परफॉर्म करने जा रहे हैं, तो इसका मतलब सारे के सारे नंबर हमारे क्या बन जाएँगे। अगर हम ऑड नंबर पे इवन परफॉर्म कर रहे हैं तो इसका मतलब अभी भी हमारा नंबर ऑड ही होगा, इसका मतलब सम अपडेट होगा और कुछ अपडेट नहीं होगा। बट ऑड नंबर पे अगर हम ऑड परफॉर्म कर दें तो इसका मतलब सारे के सारे नंबर हमारे इवन हो जाएँगे, ऑड उस समय जीरो हो जाएगा और सम अपडेट हो जाएगा, ठीक है। तो अगली क्वेरीज के लिए हमने क्या कर दिया, इवन को अपडेट कर लिया, ऑड को अपडेट कर लिया और सम को कैलकुलेट कर लिया, सम इक्वल्स टू जो भी इवन या ऑड था इनटू ए जे कर दिया, ठीक है, जो भी उस समय नंबर हमारा दिया गया था, ठीक है। बस इतना सा लॉजिक था, इतना कोड था, ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, थैंक यू.